शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें किनापा ने बच्चे के पाप को मैं भी मार दिया है सार आपके इस्टेक्टर ने मेरे पदी का कुण किया है बेया में खुण कर दिया है च्या? श्च्श्पेंड! अभे क्या भी? तेकिए देया को कुछ भी नहीं मलूम है यह सब किसी और ने किया है जब जब देखो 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 कि नहीं ने वजित ये बच्चा दया के पास दया के घर में रहेगा मेरे घर में क्यों साथ ये जो भी ये ड्रामा कर रहा है वो चाहता है कि ये बच्चा तुम्हारे पास तुम्हारे घर में मिले ताकि तुम्हारे उपर जो इल्जाम लगे हैं वो सही ठहरे मगर सब मैं प् तुम क्यों असर है? नहीं, सर वो मुझे लगा कि देया की शादी नहीं हुई है तो ये बच्चे की देखबाल कैसे करेगा सर? तो तुम देखबाल करो रहोगी? है? हाँ सर ये ठीक रहेगा डॉक्टर तारिगा भी आ जाएगी तो दो दोनो साथ में समालेंगे बच्चे को जैया मज़दबन जैसा विह के रूढ़ यहिं करो इस बच्चे को तुम भी समालो आए सर अ तैया को फसाने का प्लाण उस बंग्ले में सही शुरू हाए जहां पर छ खबरी न देया को बलाया थ lecture इस पच्चे के बाप कगन की लाश वहाँ पे मिली पर बाद भी वहीं पे तासर अगर कुछ सुराग मिलेगा तो उस बंगले में ही मिलेगा आप जिद बंगले में ही चलते हैं जाए सर्फ समल के रहना सर्फ कुछ मिला भी नहीं सर्फ पुरा गार्डन यहां वाँ सब जगा खोड डाला है परबाद के लाश कहीं नहीं मिली अगर इस परबाद के लाश मिल जाते ना तो कितना असान हो जाता दया को बेकातुर साबित करने के लिए सर दया ने खुद कहा था उसने परबाद को यहीं पे कोली मारी है तो लाश कहीं तो गहीं कहाँ कोई छोटी मोटी चीज तो हैने की कोने में चुपा के रखती अभी तो मालूम है अभीजीत मालूम है लेकिन अभीजीत मेरा दिल कहता है कि आमसे कुछ छूट रहा है कुछ तो छूट रहा है अगर कोई छूटा मूटा सबुद में मिल जाना तो दैया को पचाने के लिए तिनके का साहरा बन सकता है अभीजीत जहांपर गगन की लाच मिली वहांपर चलो चलो आजो जल्दी अभीजीत अभीजीत ये है गगन का सूखा हुआ खोन अब एक मिलेट एक मिलेट अगर अगर गगन यहां पर खड़ा था और उस पर गोली चली तो गोली लगते ही उसके शरीर में से जो खून निकलेगा उसकी चीटे इन दोनों दिवारों पर तो उड़नी चीए यहां देखो दोनों दिवार पर एक भी खून का चीटा नहीं कैसे क्या कुणी ने दोनों दिवारे अच्छी दर से साफ कर ली साफ कर दियोंगे तो क्या ह आमारे पास इस्प्रेया ना उसे मार्के देख लेते दिवार पे खुन था या नहीं कियो विजित कहीं पर भी खुन का एक भी छिटा नहीं ना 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 इसका मतलब समझ में आ गया है आज सर्ण गगन यहां पे खड़ा नहीं था जब उस से गोली लगी लेटा यहां था बेोष बेोष लेटा हुआ था अब जित करन कहीं और बेषा पड़ा था खुनी ने उससे वह अशिला करके यहां डाल दिया और फिर उसे पर गोली चलाई मगर कई से कर गोली चलाई दया की गन से, दया वहां पर बेहोश पड़ा था, खुने ने दया की गन ली और यहां करके गगन को गोली मारी, और सारा इल्जाम हमारे दया पर आ गया, लेकिन कहां, कहां पर रखा था गगन को बेहोश? देखा सर, ये, कसीटने के निशान है सर, यहां पर रखा गया था, इस करन को, ये, वो क्या है देखो जरा? गोसा? गोबर की और दूद की समेल है सर, इस गूसे में? दूद गोबर की समेल? मतलब कहा है बेंसो का तबीला? मतलब सर, इस कगन को तबीले में लिटाय हुआ था? हां, बूसे के अंदर दबा के रखा होगा, बेहोशे तो था वोँ? है न? यह सरव? शेत ! बता लगा, आसफास गाय पैसो का तबीला का न है अर यार, मेरा बच्छा सोया है, क्या कर लात हो? हरी नहीं आरी क्या? नहीं नहीं आरी क्या? सोजा! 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 डाइपर किला तो नहीं हो गया? ओ-ँ, मैरे बच्चे का डाइपर किला हो गया. अब अब एंकल आपका डाइपर चींज करेंगे. अँ, बच्चे, आप ही हो जाएगा. पता भी नहीं चलेगा! ओमममम, सघ्ञा उंकल चोकर बनी चोकर धेघर खुछ सось ठीज़ भी मेर ईनकल आपको डाइपर गिला होगा अब इनकल आपको डाइपर चेंज करेंगे अव ऐह बच्या यह पाढ़ी हो जाएगा पता भी नहीं चलेगा पता भी नहीं चलेगा मेरा डाइपन है अब अंकल आपको पान पिनाएंगे भूख लगी है फ्रेश हो गया फ्रेश हो गया अंकल आएंगे सब ठीक करते हैंगे यार अब जीट आप मुसीबत में फ़स गया हूं यार ने कोई खत्रा नहीं यार ने कोई भत्रा नहीं ये ये बच्चे अपना यार ये सूने रहा है रोए जाना है समझ उन्हें है रख जातर हाँ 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 अभी अभी जीत अंकल लाएंगे अरे भईया आजकल तुम्हारे दूद में बड़ी मिलावत हो रही है क्या बात करते हो भईया ये तबेले के दूद में मिलावत येसा हो ही नहीं सकता आपको गलत भेमियोड भईया जलत भेमी नहीं जो सच है वही कह रहा हूं अरे 20 सार इस नहीं मेरा तबेला है मेरे बाप सर बंगलो के आसपा से भी एक तबेला है वो सकता है गगन को बंगलो में रखने से पहले गगन को इस तबेले में रखा गया तको अगर तुम मुझसे इस तरह से बात करोगा मैं तुमाई शिखायत कर दूंगा अखार दे या हो रहा भाई साब यहां में आपको दिया का लगता है यह साब आप दूल लेने आया है तुम जा रहा हूँ पर इस आदमी को आप छोड़ना मत हाँ तुम जाओ नहीं चोड़ेंगे अशी बताओ के गगन का नाम सुना यह तुम ने एक इसे गगर को नहीं जानता वोटा दिखा जारा यह जानते हो से फिमीन पर इसका खून हुआ है मैंने साथ मुकबिल देखा साब देखा तो मारने से पहले से जहां रखा गया था उस जगह पे हमें भूसा मिला है और भूस अश्चा सर्फ तबेले में हो सकता है वो कोई दूसा तबेला हो गां साब कसम से एक है वाई लोगों से पूछ रहता है कि अपनों जल्भा इसको देखा कभी नहीं देखा यान से देखो नहीं साब आगे दिखते हैं तुनी दरा कि नहीं पाशांताइसा अरे बश्चा इवार से देखो कि तुम्हारे पसीने क्यों चूट रहा है इस यह की अजिए पहुत तर्दी के महीने में तुमें गर्मी लग रही है वह मैं क्या वह जापढ दो नई सब मैंने से नहीं मारा साप मैं तो इसे बंगले पर छोड़कर आया था साब बंगला नंबर 26 में जहांसे गगण की लाश मिली थे तुमने गगण को जिन्दा चोड़ा यह उसकी लाश छोड़ी वहां पर जिन्दा लेकर गया था साफ पर साफ वह बहुत सराप पिये हुए था तुमने उसको किसे कहने बे चोड़ा था? एक आदमी नी मुझे पैसे दिये थे कह रहा था यह उसका दोस्त है सराप भाजादा पिली है इसलिए मैं उसे बंगले नंबर 26 पर छोड़ा हूँ यह जिस आदमी ने तुमें पैसे दिये यह सब करने को उसकी शगल तो देखी होगी वो सामला था साफ और उसका कद करीब 5 foot 10 इंच कर रहा होगा उसके मूशनी साब और दाए आग के नीचे घाओ का निशान था है साब दाए आग के नीचे घाओ का निशान जी एक निट कहीं तो म इसकी बातो नी कर रहा है हाँ साब हाँ इसने मुझे एक हजार रुपए दिये थे, इन सहाब को बंगला नंबर 26 पर छोड़ने के लिए साब, इसका मतलब गगन और प्रभात एक दूसरे को अची तरसे जानते थे, यह कब की बात है, यह तीन दिन पहले की बात है, रात के करीब दो बजे थे, रात के करीब दो बज कामने के लिए साब, सर्व, अजीब बात है, जगन वहाँ पैसे लेके धिसार क रहाठ है तário ह। किम है किने इसके अवाले कर देता है ताकि यह उसे बंगला लगंव सुठ्रा चार रहा है, यह कीस तो उरशता जारहा है, रही ऐसा तो नहीं कि यह किपन्नापिंग, दया सर को फसाने की प्लानिंग का ऐसा है क्या यार यार इतनी टेंशनों कि यह मुझे फोन करके बलाना पड़ा यह बच्चे को नहीं समाल सकता यार अले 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 अरे यार सुपर से दूद पिला पिला कर नाक में दम आगया मेरे अधनो है अले पिला। यहार शूटी सी बाता यहार अले लो ख Matchčak जोले लोडा विजयो भीच्च्छ नही इतनी अले किच्छिनी अले कच्छिनी अले के टो यह eigenlijk को पता यह इं évidemment श 하र डूद नहीं को गार है डूद नहीं को कि अधने हो क्या कर दिया आप ने यार यार ये सुने कर नाम ही ने लेता है दूमें दोड जाता है ने ने मैं दूसरा दूद बना देता हूं और कप्ड़ा का है पश्च भी साफ कर देता हूं वहां वहां सामें कुच-कुच-कुच गी बनातेता है बनातेता भी बनातेता दुज़ रधो सुवब से दस बार सहर साफ कर ची कहा है але- श्टुचुचु ओओफ also well bonbon moml bonbon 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 white week ain't bonbon to take it bonbon खुझता अअग? और नहीं तो विसमेन और से नहीं बढ़ बातरो? सबस्क्राएं यह आप striekt देने हैं यहलुता है क्ल भीडे सबस्क्रा से अअगेज घंने थिले चेक्करणी अरे अरे बच्ची का दूण कहा फिरो dude पड़ियार, बादे निया, सो जाए गा, बड़िया. ब्रक्रोबत बड़िया. बाब अबयुकुपचाप, सो जाए. अरे यार, दैया, इसको कोई गाना-वना सुनाए, या. लोरी, लोरी, सुना योरी, लोरी, लोरी哦, योरी, नोरी? कभी फोन करके वाइफ परिशन करती है, तो कभी बड़े-बड़े मच्छर, सोच रहा हूँ, दयासर का क्या हुआ होगा, खबरी आएगा अगे नहीं? सब, कोई तो आ रहा है, भगवान करे खबरी हूँ सब्सक्राइब करता है, यह बर्तन बेचने वाला इस वक्त यहां पर क्या कर रहा है? सब, कहीं यह बर्तन बेचने वाला हेमन्त ही तो नहीं है, चुपेस बदलकर आया है, हो सकता है यह तो घर में कुछ गया है यह, एक काम करो, एसीप सब को फोन करो, उनसे पूछो क्या करना है? लो, सर, सर अभी-अभी एक आदमी गर के अंदर गुसा है, सर, और हमें शक है कि वो हेमन्त ही है सर, आप लोग आ रहे हैं न? कि के सर, हम लोग बार ही उंटसार करते हैं 1. मेंट 2. में, 2. में 3. में 4. में 10. में 14. में कर था साथ क्यावर ч अब है करे हित crisis कर ददी कर दा तो पर प्सक् करोशी ब के उत्तारिक, प्सक्तार ली इंडिव You, जा कर दा दोक्रा आट्टिर्दी तुस बतादी जलो, देख काम करो, वहाँ पे देख के दिया है, सब कुछ धुनला धुनला नदर आ रहा है, कल गल्फेंड के साथ चलते चलते अचानक गिर गया है, कितनी बेज़ेती हुई मेरी जो नंबर दिया था, पुसी का गलास बना के दिया, दुनला नचरा रहा है तो इसमें मैं क्या करूँ, नंबर बढ़ गया हो तुमारा मैं कुछ नहीं जानता, पूरत दस हजार रुपे दिये मैंने समझे, मुझे मेरे पैसे वापस चाहिए देखो, अभी दुकान बन करने का टाइम हो गया, तुम कल आके मिलना, कल आके मिलना, मैं तो बाद में देखूँगा, वाइचाप, चेश में खरीदना मत यहासे, कुछ मत खरीदना आई आई आयए, क्या दूआ आपको, स MEM Wars देख मेरा हैं, मिरी मानिये आपपे बल्यक सनग्लासिज बहुत जमेंगे शुक अम लोग ओगल लेने नहीं आए, बल्कि पूश्टाश कर में आए, पूश्टाश कर नहींये एक खून के सिलसने में पूछ ताश करने हैं खून? प्यरूर आप पुलीस या C.I.D. सहुंए जी आपने बभलकुल ठीक पहचाना है हम लोग C.I.D. सही है किसी भी खून से मेरा कुछ लेना देना नहीं है लेकिन हमने कब कहा के आपका खून से कोई लेना देना है वो, दरहसल साथ मेरे झाहू का उसे है जानते हैं इसे? यह तो परभाथ हैं न? जिया यह परभाथ है आप जानते हैं से? हम्हें रेगुलर कैस्टमर है हमारा यही पांस के रहता है पास में रहता है यहां से सीधा जाके आगे जो सुप्रा नगर है सुप्रा नगर में बाईं तरफ का तीसरा बंगला है सुप्रा नगर में बाईं तरफ का तीसरा बंगला है लेकल अब तक हमें प्रभात की लाश नहीं मिली है इस घर का कोना कोना चान वारो यहाँ जरू कुछ ना-कुछ मेलना चाहिए. उन्तो डेड़ु. बच्चों का छूला और यह बच्चों के खिलोने? इसका मतलब बच्ची को किड्नैप करके यहाँ रखा गया था. और इसलिए गगन को भी यहाँ लाए गया. लेकिन एक बात समझ पे नहीं आ रही. क्यों पैसों से भरा बैग वहीं पे क्यों छोड़की चला गया? शीशी में तो शायद ड्रग था. कहीं इसी ड्रग से गगन को भी होश तो नहीं किया गया? यह असा था नहीं? कि गगन ने सोचा हो के पहले यह देख लो कि बच्चा सही सहलामत है कि नहीं? मगर इस सारे पसाद की जड़वों ब्रुवात की लाश भी तक नहीं मिली. दया सर भी पता नहीं किस मुसीपत में बस गया है. भगवान करें सब कुछ ठीक हो जाए. सर! आने करें. यह देखें सर. शीशी में शायद ड्रग था. सर हो सकता है कर गअगन को इसी ड्रग से भी होश किया गया हो? हो सकता है. और यह देखो.. बच्चों के खिलों ने.. बच्चे को किड़्नेप करके यह ते रहा गया था. दया सर के घर पहुँचाने अपहले. मगर सर इस बच्चे को दयासर के घर पहुचा के किसी को क्या मिलेगा? मैं अभी यह सोच रहा हूँ कि किसी ने मासूम बच्चे को किड्नैप करके उसकी माँ से जुदा किया और फिर दयासर के घर पहुचाया लेकिन ये गिरी हुई हरकत कर कौन सकता है और इस हरकत के पीछे इसका मकसद क्या हो सकता है सर, सर आगे हैं वेक, वो बरतन वाला आदम है अभी हुई हर के अंदर है आज सा, अंदर ये से उसके साथ कोई और भी था या अकेला तो? अकेला अबिचीत कर का कोना कोना चान मरो देखो कई पर चुपकर बैठाओगा वो सुर्ण, अपिशीत, मुझे तो यह हेमंद लगता है, दया का कबरी, देखो ज़रा, आसर यह तो हेमंद है, कोली बारी है, कोली अभी अंदर है, सर, एक्जिट बूंड नहीं है, यह कौन है, अभशीत, तो रपढता हूं इसे, यहां कुर्फटन को बनागरा है, सत्क्राभादा को दया ने वहां हुसा जानी के बंगले पाणी का यहां पर इसके वहां हो अहां पर इंहरा के नंगले मुझे ही निचानी ने जाती कि में परहुती हैarethको itself को बनागरा है और उसकी लाष यहां ही मध्यार के घर में हैं गोली अवाज है। सर, इसके हाथों और गर्दन पे खरोच के निचाने सर. यह देखे सर. शायद इसने अपने आपको बचानी के कोशिक्षिक्ट होगी है. लेकिन सर तया के साथ इसके हाथे पाई वह यह नहीं है. दयाने सिर्फ इसे गोली मारी थी सर तो फिर गोली के आवाज गैसे नहीं सुनाई पड़ी तुम दोने गोली के आवाज नहीं सुनी नई सर बिलकुल नहीं अगर हम दोनों ने गोली के आवाज सुनी होती तो हम लोग तुरंट अंदर आजा थे सर खोनी गर के अंदर ही था जैसे हमन्द घर के अंदर अया ऐसा गोली मारी और भाग गया लिकिननना भीजित है कोन जिस ने यह खोन किया है प्रगर वह यहां से भागा है तो भागा कैसे प्रधर भागा है बाहा से जैसे जबकि विवेक और फ्रेडी दोनों के दोनों तैनात्ते घर के बाहर, लिखो कि छुपकर तो नहीं बैठा. अभीजित! अभीजित! अभीजित खुनी यहीं से बागा है. माई गाड! सरा, नहीं जल्दी से जल्दी खुनी को डूड़ना होगा. नहीं तो देया के मुसीबतें और बढ़ती जाएंगे सरा. आभीजित, खुनी को जल्दी से जल्दी जूड़ना होगा. जल्दी से जल्दी. आईए, आईए! आप लोगो एक कहानी सुनाता हु. आप लोगो कहानी सुनेंगे, तो खुशी के हमारे डांस करने लगे. यह हो क्या क्या है तो में सौरूं के? जो? डिसीपी साब हमारे जान के पीछे पढ़े हैं, दया पर खुन का इल्दाम हैं, और तुम्हें मजाग सूज लाएं? अरे पर? क्या पर? हाँ? आप लोग क्या हमारी फिकर नहीं है क्या? आपको सिर्क मुर्दों से प्यार हैं, जिन्दा आदमी से नहीं. अभीजीद, इन मुर्दों ने मेरे कान में ऐसी कहानी सुनाई है का आप लोग सुनेंगे, तो आप लोग भी इन मुर्दों से प्यार करने लगेंगे. अर्टुमेर, बताओ ना, क्या बताया तुम्हें मुर्दों ने? इस प्रभाद के मुर्दे ने मेरे कान में ये काया कि इसे दया ने नहीं, किसी और ने मारा है। क्या? ये कैसे हो सबता है। दया ने खुद बताया कि उसने प्रभाद को मारा है। नहीं अब जीट, इस प्रभाद के मौत हेमन के मौत से चार गंटे पहले हुई। यह गोली उस गन से नहीं चली तो फिर किसके गन से चली है यह गोली उस गन से चली है जिससे इस हेमंत को मारा गया है इसका मतलब हेमंत और प्रभाद इन दोनों को एक ही आद्मी ने मारा है एक ही आद्मी ने अगर ये परबात, ये दो बार कैसे मर सकता है? अगर देया ने तीन दिन पहले इसे मारा है, तो ये फिर से कैसे मर गया? कहीं ऐसा तो नहीं कि जब देया सुने प्रबात पर गोली चलाई थी, तब वो गोली प्रबात को लगी ही ना? हाँ विवेक, ऐसा ही हुआ, प्रभात पर जो गोली दया ने चलाई वो गोली प्रभात को लगी ही नहीं सर अब तो डॉक्टर सालूंखे ने भी बता दिया है, प्रभात को जो गोली लगी थी, वो दया की गन से नहीं चली है मतलब सर ने किसी को भी नहीं मा रहा है बिलकुल अभी ये पहले खुनी ने गोली चलाई गगण पर दया की गंठ से और फिर प्रभा और हेमंद पर गोली चलाई अपने खुद के गंद से मतलब सर हेमंद, गगण और प्रभाद टीनों का खुनी को ये एक है पर सर ये जो कोई भी है दया सर को जानमुच के फसाने की कोशिश कर रहा है इसलिए रास्ते में तिनी अर्चने डाल रहा है पर ये गगन के बच्चे को भी उसने दया सर के घर पे जानमुच का रखा था सर कजले काम करो, पिछले 14 साल जितने भी केसिज में दया पर इल्जाम लगे हैं, और फिर जितने भी मुझरिमों को दया ने सजा दिल्वाई है, उन सब के रेकॉर्ड्स निका लो, पता चल जाएगा है कौन ये जो दया को फसाने पर तुला है। जो जो बीटा, बड़ा स्याना, गा के गाना है तुझे स्लाना। दर्वादा कोल लोगो ही। जाके दर्वादा कोलेंगे, ओके? खोल ये! धर्वादा कोलो कोई भी बीज, कोई है? प्लीज दर्वादा कोलें। अरो, एक मानेट कहा है मेरा बेटा? अर्यों! आप यहां क्या करीछ? मेरा बेटा कहाँ है? मुझे नहीं मारम कि आपका बेटा कहा है? देखी सर, प्लीज मुझे मेरे बेटे से मिला देजे, उसको देखने के मरी अखिए तरसनी जाए्टा जाएसा, व व व यही है ना आप मेरी बात का यकीन क्यों ने करती, आपका बेटा यहाँ पर नही है सर आप जानते है मेरा बेटा का है यूकि जब मेरी पधी की मौत हुई थी तो उसमत बही बढ़ते है ना आप जानते है ना मेरा बेटा का है आप मेरी बात का यकीन के नहीं मान रही है हां मुझे नहीं मालूम आपका बेटा का है सर वो मेरी जिंदगी है उसके बगार में एक पल भी नहीं रह सकती सर प्लीज मुझे मुझे बता दीजिए आम वेरी सॉरी मैं आपके कोई मादब नहीं कर सकता तु फिर मेरी मौत के सिंदमें ताभी आप ही होंगे मैं प्लीज आपके बच्चे को ढून रही है और बहुच जल सही सलामत आपके बच्य को आप तख पुचा देंगे अपके आफ की एनगे अपके जानेंगे एक मा के ममथा क्या ह graveyard अगर मेरा बच्चा ऐसी वाक मुझे नहीं मिला तो मुझे घुड रहांगे मैम सर्सर्सर्सर्ら प्लीज मेरा बेटा मुझे वाफस आदे जिजिए वाफस आदे जिए आप придit देखिए पृतिजी आपका बच्छा सही सलामत था ठीक है मेरे पास मेरा बेटा आपके पास है ना मैं उसको मिल सकती है वो भी ऐना घखात नाइट मेरा बच्छा अब के तब अगवान का लाख लाख शुक्रिय है कि तुझा नहीं रुआ सार्थ, आपको यह एसान में जिंदिगी भर नहीं भूलूँगी, अब अखे एंसान है, और मुझे यकीन हो गया, मेरी पती का खुण अपने नहीं किया मैंने आपके पती को नहीं मारा है, और इसे बहुत चल्द हम लोग आपके पती के खुणी को दून लेंगे मुझे मेरा बच्चा मिल गया है, मुझे और कुछ नहीं चाहिए अब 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 अच्छे की साथ के लिए मैं तब तक चाह लेकि आताम के लिए सर्फ, यह देगी सर्फ, इस फाइल को देखके लगता है कि देया सर को फसाने की वज़ा है, इस केस से जुड़ी है सर्फ यह केस, सर्फ, यह तो वही केस है, जिसमें देया ने आत्मात्या करने की कोचिश की थी अभीजीत, मुझे अच्छे तरह से याद है, इस केस में जो आदमी मरा था, उसका एक बच्चा भी था, 14-15 साल का उस वक्त इसका मतलब सर्फ, वो अभी 28-39 साल का होगा कहिए वही बच्चा तो नहीं, जब दया से अपनी बाप की मौत का बदला ले था यहाँ तो लिखा है के दया सार बेकासूर है? सचिन लिखा हुआ कुछ भी हो, लेकिन जब किसी के दिल में किसी के बारे में दुश्मनी बैट जाती है तो बैट जाती है, वो बदला लेकर ही रहता है इस बच्चे के दिमाग में आईसा ही जाहर हुसाय है, दया के खिलाफ विवेक, आपके के सारी फोटोग्राफ्स लेक रहा हूँ यह सर, क्या हुआ? अब इसे तुन फोटोग्राफ्स में कुछ तो है, कुछ तो है जो हमने मिस्स किया है सर, यह यह देखो यह देखो यह देखो यह देखो है न? इसका मतलब सर इसका मतलब है अबजीत, दया को फसाने में किसी एक कहात नहीं बल्कि और भी लोग मिले हुआ है उसमें चाको से यह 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 क्या कर यह तुम? यह कोई तरीका है बच्चे से कहलने का? और यह चाको यह तुम्हारे पास कहा से आ है? मेरा बच्चा है, जैसे सुलाओ तुम्हें इससे क्या? अर यह जचाको कहां से आया? यह तुम्हें बताना में ज़रूरी नहीं समझती काम करो, दया को फोण करो हा, क्या हुआ. सर दया का फोण बंद आ र Israelites दया का फोण बंद आ रहा रहाijah वही तो, कहीं दयासर किसी तरह की मुसीबत में तु नहीं पसके है अभिजित, इसी वक्त दया के खर चलते है ये चाको मुझे देदो, बच्चे को चोड़ लग जाएगी पीजे रो पागल हो गई हो गया तुम चुपो जाओ बना देखो, मानत को कुछ मत करना तुम समझी तुम इसकी माँ हो और मैं इसकी माँ, मैंने इसको जनम दिया है और मेरा पूरा हक है इसको मारने का तुम अपनी बच्चे को मारने की बात कर रही हो एक माँ होकर तुम ऐसी बात करें मैं मजाग कर रही थी मैंने इसे जनम नहीं दिया है मैं तो इसे अनात आश्रम से चुरा कर लाए और ये जिए या मरे मुझे इस से क्या देखो इस बच्चे को कुछ मत करना प्लीज मैं तुम्हारे सामने हाथ जोड़ता हूं मैंने तुमसे कहा, मैं तुम्हारे सामने हाथ जोड़ता हूं देखाँ देखाँ हड़ो बच्चे सुधूर हो जा तुम, प्लीज मेरा कुछ नहीं कर साथे मेरे साथे तुम्हारे घर के बार पंधूक लेकर खड़ें संजये तुम ये लोग कॉन पार कर रहे हैं सार दोलोग अभी जिए, लगता है देखो पताने वालों में सही है पुलियूं की अवास, लगता है मेरे साथी आगा है अब तुम्हारे साथे उपी पहादे ऐसा नहीं हो सकता ऐसा हो रहा है बार ख़ग है जा प्राइव विबक विबक, तुम ठीक थो कुणी चूकर निकल गए आप मुझे कभर दो में पीछे से जाता हूं सार बेटर यही होगा, इचा को मुझे देदो नहीं देदी इचा को मुझे देदो नहीं दोगे मैं, पीजह दो दूँ बस बात होगी आतिश बाजी, चल, गुंगण निकल, निकल जैतिन, महला, तुम लोग? तुम लोग तुम आपको ही रास्ता नहीं, एचा को मुझे देदो पीछे दो दो बालो दया की बात, और देदो अपने चा को बालो बोलो, क्यो फजाना चाहती थे तुम मुझे? क्योंकि तुम ने एक निर्दोश की जान ली है मैंने निर्दोश की जान ली? इसकी बात कर रही है तो? लाज से 14 सार पहले की बात है जादी ए क्या रहा है जावाद जावाद तुम्हारे पापा वापसा जाएंगे? तुम्हारे पापा वापसा जाएंगे? तुम्हारे पापा वापसा जाएंगे? एक है संदेगी तेया तुमसे बदला लेने के लिए इसने अपने पती तक का खोन करतिया है वो मेरा पती नहीं था वो उस खबरी हेमंत का दोस था बस हेमंत का दोस? और प्रभाद? जब दया ने उस पर गोली चलाई तब उसने बुलेट प्रूफ जैकेट पहेंद रखी थी है ना? जब दया को लगा कि प्रभाद मर चुका है तो वो फोन लेकर दूसरे कमरे में गया प्रभा तो जओ काम का दो में गया जा बगन को लेकराओ जब आए उस दिन तुम्हें बेहोश करने के वजाए मैंने मार दिया होता तो मेरा बदला पूरा हो जाता अगर मैंने तुम्हारे और प्रभाद के घर के फोटो देखे और तुम्हारे घर के फोटो में वही बच्चे का खिलोना देखा जो प्रभाद के घर में भी था तुम्हारा प्लान में ने समझ में आ गया और तुम्हारे इस प्लान में तुमने अपने भाईया और भावी को भी शामिल कर दिया वार है ये मेरे भाईया भावी नहीं है ओफो तो ये भी असली भाईया भावी नहीं है चलो असली हो या नकली कोई फरक नहीं पड़ता तुम्हारे साथी तो है ना तुम तीनों ने मिलकर तीन खून किये हैं तीन तीन खून सजा भी भुगतना वो भी पांसी ये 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 किदर इदर सर ये बच्चा कितना प्यारा है मैं इसे अपने घर ले जाओंगे हाँ हाँ इसके बारे में तो सोचना ही पड़ेगा इसे कहां लेके जाना है मैंने सोच्किया सर ये बच्चा कहां जाएगा कहां जाएगा सर बच्चा एडॉप्शन एजेंसी में जाएगा एडॉप्शन एजेंसी हाँ एडॉप्शन एजेंसी मगर सर एक्षिली द्याग इतना अटैज्ड हो गया इस बच्चे के साथ कि इसके बगर जी नहीं सकेगा सर हाँ सर और यह बच्चा भी द्या सर कि भी नहीं रहने सकते हैं ओ मैं कहां आगया हूँ स्केरों सर नियुके से अच्चे में किसी आश्रम में आगे हो जहां पर प्रवचन चल रहे हैं सुर्व एंस्च बाद आपको प्रवचन लें मैने तु सिर्फ इतना का ओ कि इस बच्चे से बच्चे से लगा हो गया है इसका मतलब है हर केस के आखरी में यही होने वाला है जो को बच गया, CID को से लगा हो गया तया सर ने इस बच्चे को खुद प्यार से पाला पोसा है सर जिए इस बच्चे को एक मिनिट के लिए भी अपनी निगावां से उचल नहीं होने देते सर मतलब दिन रात बच्चे को देखते रहोगे हां सर और काम कॉन करेगा तुम इसके ले खाना बनाओगे अभी जी इसके चड़ी बदलेगा वीवेक चड़ी दोएगा और यह पूर्वी यह से थप थपाएगी और जब यह सोएगा नहीं तो ACP साहब दादाजी उसको लोरिया सुनाइगे तो दिल पत्तर का होना चाहे है समझे पत्तर का जलो लंगवोड कासलो काम पर निकलो लाओ यह बच्चा इदर दो सपली कि यह बच्चा मेरे साथ जाये साथ चाहिए तर यह जाहिए गरिसार वist akadda कि यह बच्चा मेरे जीने का मक्सण है हूप अन्य है कि इदर इंग शेंडल रहे है यह आंसु निगल रहे है यह अशू बहते है तो बहने दीजिए एक बाप जो उसके बिच्चे को छीन लिया जाए तो उसका गम क्या होता है शायद आपके समझ के बहार है सर्वार जिसके नाम से अपरादी धर-धर कापते हैं उस इस्पेक्टर तया की आख में आसू सर्प्लीस सर्माना हम लोग दिन रात अपरादियों से उल्जे रहते हैं लाशों और मुर्दों की बाते करते हैं लेकिन अभी भी हमारे अंदर का इंसान मरा नहीं है सर्व मैं चाहता देर यहां रहूंगा तो सन्या से बन जाओंगा चलो बच्चा इधर दो इधर दो बच्चा पालने चले हैं अरे तुम लोगों की जिन्दगी का कोई भरोसा है कम गोली चलेगी कम मर जाओगे हां अगर तुम्हें गोली लगी तो कौन देखेगा इस बच्चे तर्मान मैं देखूँ का तुम क्या आमर हो तुम्हें गोली नहीं लग सकती है तो बच्चा दो इधर अधर अरे हसता रहना चाहिए तुम लोगों का जो काम है वो करो अरे क्या कंद्या अरे क्या सिखा रखा इसको उई और अरे को अरे क्या समय प्हें को बच्चे को कर अभूए।